आज इस सेशन के अंदर हम डिसकस करेंगे नियर बाइ 100 का स्केर कैसे निकालते हैं ठीक है कोई भी नंबर हो जो नियर बाइ 100 हो तो उसका स्केर निकालने के लिए करने के लिए मैंटली कैलकुलेशन होती है वह हम कैसे स्वाल कर सकते हैं ठीक है तो सेशन शुरू करने से पहले अगर आप मेरे सेशन के अंदर न्यूँ आ रहे है नए बार मुझे पहली बार सुन रहे है तो आपको यहां पर इस चैनल को जुनूर जोईन कर ले और मेरी बाक से बहुत ज्यादा important है clear और इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ इससे पहले मैंने के आपको 50 का स्केर बताया था कैसे find करते हैं अभी यह आपर 100 का स्केर दिखा रहे हैं कि कैसे find कर सकते हैं तो 100 के आसपास वाले number कौन से होंगे 100 के आसपास वाले number होंगे like जैसे 88 हो गया 89 हो गया या फिर हमारा 81 हो गया या फिर हमारे पास 98 हो गया या फिर 106 हो गया या फिर हमारे पास 112 हो गया तो इन सभी के scale हम कैसे find कर सकते हैं उनका एक हमारे पास ठोटा सा trick है ठीक है trick के उपर चलते हैं और इसके calculation करने के सीधे भी तरीक होंगे मैं आगे जाकर उनको भी बताऊंगा बट यह ट्रिक आपको आना जरूरी है पेपर पॉइंट आप यू से ठीक है चाया आप बैंक की त्यारी कर रहो हो या फिर SAC की त्यारी कर रहो या फिर कोई भी पार्ट के लिए ठीक है तो यहाँ पर देखो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर सबसे पहले स्केर है अगर हमने फाइंड करना है नियर बाइ 100 तो सबसे पहले मैं यहाँ पर 100 का स्केर रखता हूँ 100 का स्केर सबको पता है कितना होता है चार जीरों लग जाएंगी साथ में ठीक है, दो जीरों है दो जीरों बढ़ जाएंगी और अगर मिरे पास 108 है, तो इसको कैसे करेंगी ठीक है, मैं यहाँ पर लिखके दिखाता हूँ 100 है, 100 से 108 नəmbर 108 इससे कितना जज़ा हो गया? 8 नमबर जढ़ा हो गया तो 8 number पहले तो हम 50 वाले के अंदर 50 में add कर रहे थे बट इस बार यहाँ पर इसके उपर add नहीं करेंगे हम इस 8 को इसी की अंदर add कर देंगे मतलब 108 के अंदर मैंने यहाँ पर 8 add कर दिया कितना हो गया मिरे पास 116 और इसी 8 का यहाँ पर scale लिखे देंगे 64 यह इस question का उत्तर है ठीक है फिर से देखो 108 का मैंने आपको क्या logic बता है 108 आप mentally calculate कैसे करोगे 100 से कितना ज्याद है 8 number 8 number आप इसी में add कर दोगे कितना होजेगा 116 7 में क्या होजेगा 8 का scale फिर से चेक करो यहाँ पर 102 का कैसे निकालोगे 102 का यहाँ पर 100 से कितना नंबर ज्याद है हमारे पास 2 तो 2 आप इसी में add कर दोगे कितना होजेगा 104 और 2 का scale पीछे लिख दोगे 04 फिर से चेक करो यह से मैंने 118 लिखा 118 का आप एक बार खुद ट्राइ करो 118 का कैसे करोगे 100 से 118 को देखोगे कितना नंबर ज्यादा आगा 18 तो 18 आप इसी में add कर दोगे यह कितना होजेगा 136 बड़ जब 18 का scale करोगे वो आएगा 324 तो वो एक digit आपका इसके नीचे होगा वस इसको याद रख लेना है इसमें गड़वड कोई भी यह आपका concept है एक नंबर मैं और बता देता हूँ जैसे मैंने लिखे 112 का scale 100 से कितना ज्यादा नंबर दिख रहा है 12 नंबर तो आपने 12 नंबर इसी में add कर देना है कितना होजेगा 124 और 12 का scale इसके साथ लिखो दोगे 124 उसको यहाँ पर 3 digit नंबर आएगा तो हमेशे add करेंगे ठीक है 12544 यह इस question का उते रहे ठीक है समझागी खानी अब चलते हैं एक और question एक और यहाँ पर तींचर question करते है इसी के उपर 100 का scale तो सभी को पता ही दिया था मैंने अभी अभी ठीक है और अगर लिखे 99 तो आपको दिख रहा है कि 100 से 99 है वो कितना नंबर कम है एक नंबर कम है तो 99 में सी एक नंबर कम कर दोगे कितना आएगा 98 और एक इसका square कर दोगे 1 का scale 0 1 मेशा 2 digit यहाँ पर लिखे जाएंगे ठीक है जिसे 92 92 अब 100 से कितना कम दिख रहा है 8 तो 8 आप 92 में सी कम कर दोगे 8 करोगे तो यहाँ पर आएगा 84 और यहाँ पर 8 का scale आज़े का 64 यह इसका उत्तर होगा खानी समझागी फिर से एक बार check करो 89 का तो 100 से 89 कितना कम हो रहा है हमारे पास 11 11 आप इसी में से कम करोगे कितना आएगा 78 और 11 का scale इसके पीछे लिख दोगे 121 इन दोनों को add करोगे यह आजएगा 7921 यह इस question का उत्तर होगे खानी समझा रही है अगर आप student 84 का भी check करना चाते है वो भी check कर सकते है 100 है 100 से 84 के उपर जाना है तो यहाँ पर 16 नमबर कम है तो 16 नमबर इसमें कम करके लिखो और यहाँ पर 16 का scale आएगा उसको 3 डिजट को बना के इसके एक डिजट को यहाँ पर add कर देना ठीक है अब इसका जो भी उतर आएगा वो यहाँ पर आप comment box में जुरूर मुझे बताओगे आपका जो भी उतर आए clear अब चलते हैं हमारे पास next part के उपर मैं आपको सिर्फ यह बताना चाहता हूँ कि इस channel के अंदर अगर आप join करते हो आने वाले time के उपर आपके जितने भी easy calculation वाले method होंगे सारे के सारे यहाँ पी upload होंगे जितने भी shader region के question आ चुके हमारे PYQ के अंदर चाहे वो SSC के हो यहाँ फिर CDS के अंदर हो यहाँ फिर आपके एक paper की मैं बता दूं बात IBPSPO IBPSPO 2016 के अंदर भी shader region का question आया था तो वो सारे question मैं यहाँ पर आपको एक साथ मी करवाने वाला हूँ ठीक है और आने वाले बहुत ही जल्द time के ओपर यहाँ पर आपको quantitative के को आपके पास एक एक करके topic, percentage, ratio उनके सारे के सारे question चाहे वो किसी paper में आ रखे हैं किसी paper में आ रखे हैं टूटली मैं सारा कुछ बताऊंगा ऐसा नहीं कि यहाँ पर पूरे मैं दस ही आर question अप्लोड करूँगा नहीं मैं आपको एक एक type आपको हर एक question की बताऊंगा उसी को कर ले ना उससे आपका paper कोई भाव सी नहीं आएगा ठीक है और इसके इलावा आपको पाईसे session के अंदर मैं reasoning बहुत जल्दी वो भी start करने वाला हूँ reasoning के छोटे छोटे concept जैसे direction, blood relation, syllogism आदे बच्चों को syllogism नहीं पता चलता क्या होता है, syllogism के question कैसे करते हैं वो सारा कुछ मैं update करने वाला हूँ ठीक है तो इसके लिए आपने क्या करना है, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लग रही है तो यह वीडियो को यहाँ पर like जरूर करें comment करके जरूर बताएं कि यह session आपको कैसे लग रहे है आने वाले time के अंदर आपको और भी इसके session के यहाँ पर logical question मिलेंगे और आप क्या करो अभी अभी इस channel को join कर लो और अपने friend circle को invite कर लो clear तो बहुत जल्दी मिलते हैं हमारी next video के साथ, bye bye take care and thank you